हलो दोस्तो एक बार फिर स्वागत आपका अपने सी यूटूब चनल और लाय रोजगार में दोस्तो ब्रेकिंग न्यूज है मुहरम 2022 को लेकर मुहरम 2022 में इस बार नहीं निकाले जाएंगे मुहरम के जुलूज क्यों नहीं निकाले जाएंगे क्या नियम बनाए योगी यदेतनाथ ने बहुती बड़े नियम बना दिये है तो जान लेकली वीडियो को लाश तक जरूर देख ले इसमें आपको पूरी जानकारी मिल ले वाली है तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और आपको देते हैं पूरी जानकारी मुहरम कमेटी के अपरिये घटनाओं को रोकने समाज में अमनचयन और शांती कायम रखने के लिए एफाइसला लिया गया है फैसला देश के मौजूदा हालातों के मद्दे नजर लिया गया है बता दे कि इलाबाद में हर साल महरम पर बड़े जुलूस निकलते हैं इस बार इमामबाडों, मस्जिदों और घरों में ही रस्म अदा की जाएगी बहीं सड़कों पर कोई भी सर्वजाने कारेकरम नहीं होगा यानि इस बार भारत में महरम का त्विहार आठ या नौ अगस्त को मनाया जा सकता है महरम जिसे ज़्यादा तर लोग एक त्विहार के रूम में जानते हैं एक हिज्री केलेंडर के पहले महीने का नाम है इसलाम में चार महीने है जो बेहत पवित्र माने जाते हैं महरम 2022 पर यूपी पुलिस की महरम की गाड़लाइंस में ये जानकारी सामने निकल का आई मौलाना कल्वे जावेद जवाद के भी ये वयान सामने आए महरम को लेकर यूपी समित इन देश के अलग अलग राज़ों में गाड़लाइंस जारी कर दी गई है इस बार करोना की संभावना तो नहीं है लेकिन महरम ताजिय और जुलू से निकाली की अनुमती तो मिल गई है देश के कई राज्य सरकारों के ने महरम को देखते हुए गाड़लाइंस जारी कर दी महरम में हजरत इमाम हुसायन साहित करवला के 72 सहीदों की शहादत को याद करते हुए मातम मनाया जाता है इस मातम में लोग काफी भीड इखटा होती है लोग ताजिय और जुलू से निकालते हैं इस बार महरम 2022 को पूरे देश में मनाया जाएगा नौ या आठ आगस्त को तो दोस्तों महरम 2022 को लेकर ये थी बड़ी खबर तो आपको ये जानकारी कैसे लेगी कमेंट्स करके जरूर बताएं और इस यूटूब चैनल को जरूर सबस्क्राब कर ले वीडियो को जादा जादा शेयर करें तकि जादा जादा लोग इस जानकारी को पास सके तो अब मिलते हैं नेश्ट वीडियो में नई जानकारी कसा तब तक लिए अपना ख्याल रखें टेक केर